ओके, आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार मेरे झांसी बुंदेलखंड के भाइयों, बहनों, मित्रों। 2baateinaamnesaamne का ये मेरा पहला शो है इस 2024 में, और ये साल हम सबके लिए बहुत राममय साल है, बिकॉज इस साल हम अपने आराध्य श्री राम जी की दिवाली को दो बार मनाने जा रहे हैं। एक बार जो अक्टूबर में और नवंबर में बनती है, और एक बार जो अभी प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में जो होने जा रहा है श्री राम जी का, उसमें हम बनाएंगे और बहुत उम्मीद करते हैं सब धूमधाम से बनाएंगे। अब प्राण प्रतिष्ठा जो इतना बड़ा सम्मान समारोह हो रहा है अयोध्या में, और उसके बाद इतना सब बोल रहे हैं कि लोगों का आना जाना बहुत बढ़ जाएगा, इंटरनेशनल टूरिस्ट, नेशनल टूरिस्ट कुछ बहुत ज़्यादा तादाद में वहाँ आएंगे, जिसकी फैसिलिटीज़ सब जगह हो रही है। और प्राण प्रतिष्ठा है क्या? मतलब प्राण प्रतिष्ठा हम जो जानते हैं वो भगवान की आत्मा को भगवान की मूर्ति में आवाहन करना एक प्राण प्रतिष्ठा कहलाता है, जैसे इंग्लिश में बोल लें कि अवेकनिंग और इन्फ्यूजिंग दी लाइफ इन आइडल को हम प्राण प्रतिष्ठा कहते हैं। लेकिन इसके आगे भी क्या है, क्यों करते हैं हम ऐसा, और सबसे बड़ी बात कि कैसे होती है ये प्रक्रिया, तो इस पे आज बात करेंगे। आपको पूरी चीज़ें जो हमने ढूंढी हैं, देखी हैं, वो आपको सब बताऊंगा। लेकिन बताने से पहले 2baateinaamnesaamne का शो हमारा प्रायोजक शो होता है, जिसके हमारे प्रायोजक सदैव वो डॉक्टर रजत मिसूरिया और डॉक्टर अर्चना मिसूरिया हैं। Ratna laser dental clinic Jhansi medical college के गेट नंबर 1 के सामने पड़ता है, कमला हॉस्पिटल के अंदर। और आप में से कोई भी जिनको अपना डेंटल इम्प्लांट करवाना है या फिर रूट कनाल करवाना है या फिर आपको अपनी जॉ लाइन और नोज़ लाइन को सुंदर बना के एक अच्छी हंसी चाहिए, तो आप झांसी के among the best maxillofacial surgeon doctor Rajat और डॉक्टर अर्चना से मिलें और उनसे अपॉइंटमेंट लें, and I am sure will be happy to help you with their experience. Phone numbers वगैरह सब आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही हमारे सह प्रायोजक हैं झांसी के इंटीरियर टच, जो कि एक झांसी का एकमात्र one stop shop for furnishing and furniture है, कचहरी चौराहे पर। और इनकी जो ओनर हैं मैडम उदिता गुप्ता, ये बहुत अच्छी इंटीरियर्स का काम करते हैं। तो अगर आपको इंटीरियर्स का काम करना हो या आपको गृह सज्जा में कुछ चीज़ चाहिए हो या ऑफिस सज्जा में कुछ चीज़ चाहिए हो, तो आप इनके शोरूम जाएं। I can assure you, you will not come empty handed, and there is a huge choice to pick your things which you want to decorate your house and office. तो आइए अब चलते हैं अयोध्या के उस भव्य समारोह में जो 22 तारीख को होने जा रहा है, प्राण प्रतिष्ठा। इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा क्या है। तो सबसे पहले मैंने आपसे जैसे कहा कि जब आप किसी मूर्ति में लाइफ डालते हैं, उस चीज़ को आप प्राण प्रतिष्ठा कहते हैं।
ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन को हम प्राण प्रतिष्ठा का प्रोसेस कहते हैं। तो it's all about you know infusing energy to ensure the transformation happening from a idol to a deity. यानी कि हम उसमें इतनी ऊर्जा डाल रहे हैं, इतनी ऊर्जा दी जा रही है कि वो मूर्ति जो है, वो हमारी मूर्ति जो है वो देवी देवता का रूप मान के एक जिसको हम मानने लगेंगे कि ये परिवार के सदस्य हैं, ये जीती जागती आत्मा है अब, और हम उन्हें अपना आराध्य मान रहे हैं, वो चीज़ हो जाएगी इस प्राण प्रतिष्ठा के समारोह के बाद। और ये कैसे होता है, इसमें कई सारा प्रोसेस है जिसमें कि आप मूर्ति को पहले सरयू नदी में ले जा करके आप उसको स्नान कराते हैं, फिर उसके बाद आप शहर में घुमाते हैं, फिर उसके बाद उस मूर्ति को आपको कई सारे प्रोसेस से निकालना होता है, जैसे जिसमें जल में रखना होता है, फिर उसके बाद आप उसको ग्रेन्स में या जैसे धान्य में रखना होता है, या फिर उसके बाद उसको फिर आप फ्लावर्स में रखते हैं, औषधि में रखते हैं, उसके बाद आप उसको दूध में रखते हैं, और ऐसे करके ये किस क्रम में होती है सब पुरोहित जी लोग बताते हैं। लेकिन इस तरीके से उस उस आइडल में अंदर एनर्जी आती है और फिर ये कहा जाता है कि आइडल को हम हमने अपना एक लिविंग मेंबर मान लिया है। और ये चीज़ कानून में है कि जब आप उसे लिविंग मेंबर मान लेते हैं तो आपको उसका ध्यान रखना है और लिविंग मेंबर के नाम पे वो प्रॉपर्टी लिख दी जाती है। मतलब लिविंग मेंबर के नाम पे आप चढ़ावा भी चढ़ा सकते हैं, लिविंग मेंबर के नाम पे वो प्रॉपर्टी हो जाती है जो कि हमारे देवी देवता हो गए। तो ये राम मंदिर जो बन रहा है, ये श्री राम भगवान का मंदिर बन रहा है, जो हमारे ट्रांसफ्यूजन से हमारे देवता वहाँ पे आ जाएंगे और उनको हम अपना लिविंग मेंबर मान के उनको हम पूजा करेंगे और उनको उनकी ये प्रॉपर्टी मानी जाएगी। तो ये करते क्यों हैं? तो हम आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि प्राण प्रतिष्ठा क्यों होता है। देखिए, कानूनी और लीगल टर्म में माना जाता है प्राण प्रतिष्ठा। ये उन्हीं मूर्तियों में हो सकता है जो मूर्ति किसी मंदिर में रखी जाए। ये मूर्तियां वो होती हैं जिसमें आप प्राण स्थापित कर रहे हैं और आप मान रहे हैं कि वो लिविंग बीइंग हैं, और इसी वजह से उनको लीगली, लीगल लॉज के अंतर्गत आप उनकी जगह को उनका घर मानते हैं और उनको एक जीता जागता देवी देवता की तरह से आप पूजा करते हैं। आ, इसे ही समझ लीजिए कि कोई नया मेंबर आपको ज्वाइन कर रहा है आपके घर में और वो अब आपका घर नहीं रह गया है, क्योंकि उनकी इतनी बड़ी हम मान्यता रखते हैं, क्योंकि वो एक इस तरह के मेंबर है जिनको पूजा करने के लिए, जिनको नहलाने के लिए, जिनको तीन बार भोग चढ़ाने के लिए और हर चीज़ें का ध्यान रखने के लिए उनको हम एक पुजारी तक देते हैं, यानी कि उनकी केयर टेकिंग के लिए। और हाँ, ये पुजारी कोई भी हिंदू नहीं हो सकता, ये कोई क्षत्रिय हिंदू नहीं हो सकता, ये कोई कायस्थ या कोई बनिया हिंदू नहीं हो सकता। He has to be a Brahmin who will offer his services to the Lord Almighty, who will we treat that he is a life in itself living with us. So it's a very beautiful, और ये प्रोसेस जो है ये बुद्धिज्म और हिंदुइज्म में बहुत माना जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बुद्धिज्म और हिंदुइज्म में ही माना जाता है, क्रिश्चियनिटी में भी इस प्रोसेस को consecration ceremony, consecration ceremony बोलते हैं। इसी को हो जाने के बाद आप किसी जगह को चर्च बोल सकते हैं, और जीसस में जब हम ये करते हैं तो उसको फिर चर्च बोलते हैं, और जो वहाँ के पुजारी हैं उनको हम फिर बिशप या फादर बोलते हैं। So this is a this is a ceremony which is basically all over the world. हम हिंदूज़ और बुद्धिज्म से ये शुरू हुई, लेकिन क्रिश्चियनिटी में भी ये बहुत चलता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो पुजारी इन देवी देवता का ध्यान रखते हैं, उनका काम होता है, उनको सैलरी ट्रस्ट से मिलती है, उनके घर से मिलती है, जैसे हम अपने यहाँ कुक को देते हैं या फिर हम किसी को देते हैं, लेकिन उनका ध्यान, देवी देवता का ध्यान रखने के लिए जब उनके अंदर प्राण आ गए हैं तो उनके लिए एक ब्राह्मण जी होते हैं जो पूजा करवाते हैं, नहलाते धुलाते हैं उनको, उनका भोग लगवाते हैं, सारी चीज़ें उनकी करवाते हैं। और अगर वो ये ठीक तरह से नहीं कर रहे हैं तो उनकी नौकरी भी जा सकती है, ये ट्रस्ट देखती है, लेकिन उनकी सैलरी ट्रस्ट से मिलती है। तो इतना अच्छा ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू आप किसी में, किसी मूर्ति में आप प्राण प्रतिष्ठा करते हैं और उनके अंदर लाइफ डालते हैं। तो सबसे ज़रूरी बात इसकी ये है कि जिस भी मूर्ति के अंदर जान डाली जा रही है या जहाँ पे ये प्रोसेस हो रहा है, consecration ceremony हो रही है, वहाँ की मूर्ति बहुत भव्य हो जाती है, बहुत मान्य हो जाती है, और अगर उसको कोई तकलीफ होती है तो उसे खंडित बोला जाता है। ऐसे ही आ, मुस्लिम रिलीजन में अगर वहाँ पे किसी चीज़ को, उनके पूजनीय स्थल को कुछ होता है तो उसे गुस्ताख कहा जाता है, गुस्ताखी कहा जाता है। और सिख गुरुद्वारे में जब गुरुओं के वहाँ पे कुछ ऐसा होता है तो उसे बेअदबी कहा जाता है। तो इसी तरीके से, और हाँ, जो भी ये करता है वो एक पनिशमेंट भी उसको मिल सकता है, बिकॉज हम उन्हें लिविंग, जो वहाँ रह रहे हैं हम उन्हें लिविंग बीइंग मानते हैं और उनकी स्थापना करते हैं, तो इसलिए वो पूरे तरह से उन्हें कानून उसको सज़ा भी दे सकती है अगर वो कोई अहित कर रहे हैं ऐसी जगह का जहाँ पे एक प्राण प्रतिष्ठा हुई हो और प्रेयर्स ऑफर हो रही हो और इस तरह का कोई चीज़ हो रहा हो। So this is what the whole thing about Ram Mandir Pran Pratishtha happening on 22 January 2024 in Ayodhya.
coming in next, आज today is like fifteenth, next six seven days में, एट डेज में आप देखेंगे कि वहाँ पे एक भव्य समारोह हो रहा है और वो प्रक्रिया आज से शुरू हो जाएगी और बहुत ही अच्छे तरीके से ये होगा। कई सारे लोग ऐसे होते हैं हिंदूज में जो जिनको अभी ये सब चीज़ें मालूम नहीं है कि प्राण प्रतिष्ठा क्या है। उन्हें मालूम है एक बहुत बड़ी चीज़ हो रही है, लेकिन क्या है, मैंने सोचा मैं अपने झांसी को ये बताऊं, मैंने सोचा कि मैं अपनी नई जनरेशन को ये बताऊं, इसलिए मैंने एक छोटा सा एक इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया है। और मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूँ मेरे ब्रदर का, जिन्होंने मुझे और मेरे परिवार को, मेरी बेटी के साथ उनकी कुछ बात चल रही थी, मेरी बेटी को उन्होंने कुछ पूछा, मेरी बेटी ने बड़ा अच्छा आंसर दिया, तो उन्होंने बोला कि बेटा आपने बहुत अच्छा आंसर दिया है, पर मैं आपको इस पर और बताना चाहता हूँ। तो मेरी बेटी ने बोला हाँ चाचा बताइए। तो ये मेरे छोटे भाई निकेत कंचन ने सारा इन्फॉर्मेशन हमको दिया है। And I will tell you one thing, he is the person who is residing in US, but still he loves to see all this and he accepts that he is a Hindu by heart and he wanted to understand what is pran pratishtha. उनको जिज्ञासा थी, उन्होंने वो जानकारी निकाली और फिर वो सारी हमारे साथ शेयर करी। और मैंने सोचा कि मैं सब आप लोगों के साथ शेयर करूं, अपनी कम्युनिटी के साथ शेयर करूं, ताकि जो 22 तारीख को होने जा रहा है उसको जो हम देखें तो हम समझें कि वहाँ पे एक मूर्ति नहीं, मूर्ति में अंदर प्राण आ रहे हैं और वो देवी देवता में टर्न हो रही है, जो लिविंग है और जिनको हमने अपना आराध्य माना है, जिनकी हम पूजा करेंगे। तो आप सबको एक बार फिर से बहुत बहुत बधाई। प्राण प्रतिष्ठा का इनविटेशन हम सबके पास आया हुआ है और हम इसको बहुत अच्छे से देखेंगे। एक बार प्राण प्रतिष्ठा हो जाए तो उसके बाद वो देवी देवता का मंदिर हम सबके लिए खुल जाएगा और फिर हम उनके द्वार जा करके उनके दर्शन भी कर सकते हैं। और ये तो सभी जानते हैं कि इस भव्य तरीके से हमारे chief minister sir Yogi Adityanath ji ने और हमारे prime minister sir mister Narendra Modi ji ने इतना भव्य बनाया है ये कि इसको देखने के लिए हम जितने भारतीय जिज्ञासु हैं उससे कहीं ज़्यादा excitement all over the world है इस स्थल पे जाने का और इस मंदिर को देखने का और इस जी हमारे राम जी के दर्शन करने का। तो एक बार फिर से जय श्री राम, और उम्मीद करते हैं आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक कीजिएगा, कमेंट में जय श्री राम डालिएगा और इसको अपने दोस्तों और भाइयों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी आइडिया लगे कि ये सब चीज़ें क्या है। Thank you so very much. Ciao.